हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को मेरे चैनल रोहित रघुआ एजुकेशन में। तो दोस्तों, आज हम लोग सिद्ध करेंगे कि रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है। तो इस तरह का क्वेश्चन जब भी रहे तो आपको क्या करना है कि जो यहाँ दिया रहेगा ना क्वेश्चन में, उसका उल्टा मान के चलना है, ठीक है। यानी कि रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है तो उसको हम लोग मान के चलेंगे परिमेय संख्या, ठीक है। और ये matric एग्जाम में पूछा जाता है, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए इसको हम लोग सॉल्व करके देखते हैं, ठीक है। तो हम इसको लिखेंगे सॉल्व में, माना कि रूट पाँच एक परिमेय संख्या, हमको क्या मान के चलना है, परिमेय संख्या, ठीक है, परिमेय संख्या है, ये हमको मान के चलना है, ठीक है। और आप सभी को पता ही होगा कि परिमेय संख्या किस रूप में होता है, p बटे क्यू के रूप में, ठीक है। तो उसको हम लोग लिखेंगे p बटे क्यू बराबर रूट पाँच, और ये जो q है ना, q है ना, q बराबर जीरो कभी नहीं होगा, ठीक है। अब इसको और आसान बनाने के लिए हम क्या करेंगे कि दोनों साइड वर्क कर देंगे। तो चलिए इसको लिखेंगे, दोनों तरफ वर्ग करने पर। चलिए दोनों साइड हम वर्ग कर देते हैं, ठीक है। तो p बटे q का होल स्क्वायर बराबर क्या है, रूट पाँच का होल स्क्वायर, ठीक है। अब क्या करेंगे, आगे हम लोग सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो हो जाएगा पी स्क्वायर बटे क्यू स्क्वायर बराबर पाँच हो जाएगा। अब यहाँ पाँच क्यों आया कि जब भी आप स्क्वायर कीजिएगा रूट के साथ तो रूट हट जाएगा और वही अंक आ जाए, मतलब वही अंक रह जाएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग आगे सॉल्व करते हैं, ठीक है। अब क्या करेंगे कि पी स्क्वायर बटे क्यू, तो एक क्यू को हम लोग पाँच के साथ यानी इधर गुना के रूप में लिखेंगे, तो पाँच गुने क्यू, ठीक है। अब इसमें आप इसको ध्यान से देखिए, ठीक है। अब इसको आप ध्यान से देखिए ये किस रूप में आ जा रहा है, ये मेरा आ जा रहा है भिन्न के रूप में, ठीक है। ये मेरा भिन्न के रूप में आ जा रहा है, तो इसको हम लोग लिख देते हैं सबसे पहले भिन्न, भिन्न बराबर। अब देखिए यहाँ पर ये पाँच है ना, जो ये अभाज्य संख्या है, और ये अपने आप में क्या है, पूर्णांक है, ठीक है। ये, ये पूर्णांक है और ये भी क्या है, अपने आप में क्यों पूर्णांक है। तो अगर हम पूर्णांक को पूर्णांक से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, पूर्णांक ही होना होगा ना। तो इसको हम लोग, तो देखिए पूर्णांक बराबर, सॉरी भिन्न बराबर पूर्णांक, ये असंभव है। क्या है, ये असंभव है कि भिन्न बराबर पूर्णांक कभी नहीं होगा और पूर्णांक बराबर भिन्न भी कभी नहीं होगा, यानी ये मेरा, ये असंभव है, असंभव। ये क्या है, असंभव, यानी कि भिन्न बराबर पूर्णांक कभी नहीं होगा या पूर्णांक बराबर भिन्न कभी नहीं होगा, ठीक है। तो हम, तो हम लिखेंगे हमारी मान्यता नेता गलत, गलत थी, जो हम ऊपर न माने वो हमारी मान्यता गलत थी। अतः, अतः रूट पाँच एक क्या है, अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है। तो यही हमको, यही हमको प्रूव्ड, प्रूव्ड करना था, ठीक है। और ये क्वेश्चन मेरा प्रूव्ड हो गया। तो देखिए सिद्ध करना था कि रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है, तो ये मेरा प्रूव्ड हो गया है। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और समझ में आई होगी तो प्लीज़ लाइक करें, और अगर आप इस चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल वाली घंटी को दबा के प्रेस कर लीजिए ताकि आपको समय-समय पर नोटिफिकेशन मिलते रहे। जय हिंद, वंदे मातरम।